बैसा आप गलती कर ले हो, मेक्सिमम अपना पैसा स्मोल केप मिचल फंड में इन्वेस्ट कर ले हो आपको प्रोप्र अलोकेशन करना था, अभी तो मार्केट अप है इसलिए आपका पैसा बढ़ रहा है जब मार्केट अच्छा कासा गिरेगा तब आपका पैसा भी गिरेगा दोचा चोईस स्मोल केप मिचल फंड का नहीं है आपको प्राथप्रीक फ्लेक्सी केप मिचल फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए आप अपने पोटफोलियो में प्राथप्रिक फ्लेक्सी के बिचर फंड को एड कर सकते हो पूरा पोटफोलियो स्मॉल के बिचर फंड से बढ़ा है क्या यह सही है? योग पोटफोलियो इस नोट प्रोपर डाइवर्सिफाइड इस परकार के जो कमेंट है लाश्ट वीडियो जो हमने अपने पोटफोलियो पे बनाया उस पे आये है बहुत ही अच्छे कमेंट किये हैं ऐसे कमेंट से हमें काफी कुछ सीखने को मिलता है नमस्कार सब कैसे आप आसा करते हैं आप अच्छे होंगे आज की वीडियो में हम जालनेंगे मैं मैकसिमम अपना पैसा स्मोल के मिचल फंड में क्यों इन्वेस्ट करता हूँ क्या अधिक रिटर्न के लिए मैं अपना पैसा स्मोल के मिचल फंड में इन्वेस्ट कर रहा हूँ क्या मेरे को अपने पॉर्टफॉलियो में एक लार्ज केप, एक मिड़ केप और एक फ्लिंक्सी केप मुचर फंड भी रखना चाहिए आज हम पॉर्टफॉलियो को लाइव देखते हैं उसमें देखते हैं अपना जो पैसा है वो कहां इन्वेस्ट हो रहा है वीडियो कम् exits देखना वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के यह सेर करना ना बूले या खुद रिशर्च करके अपना पैसा इन्वेस्ट करें, मैं मैकसिमा वीडियो एक्वीटी मिचल फंड पर ही बनाता हूँ, और एक्वीटी मिचल फंड का आर्थ होता है, आपका पैसा शेर मारकेट में अलग-लग साइस की कमपनियों में इन्वेस्ट होता है, तो चलिए बिना देर कीवे चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे लाइश वीडियो में मैंने बताया अभी तक मैंने टोटल दस म्यूचर फंड में इन्वेस्ट किया है अभी मार्केट हाई होने की वज़े से एक म्यूचर फंड से अपना पैसा निकाल के जो अधर म्यूचर फंड है उसमें इन्वेस्ट किया है मेरा एसेट एमर्चीक फंड है उसके अंदर हमारे पचाल जा रुपे इन्वेस्ट है उनको मैंने रिडीम करके जो अधर म्यूचर फंड है मेरे पोटफोलियो में उन्वेस्ट किया अभी आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा मेरे पोटफोलियो में नो म्यूचर फंड है नो म्यूचर फंड मेरा पैसा इन्वेस्ट हो रखाए मेरा जो पोटफोलियो है उसमें मेक्सिमम स्मॉल के ब्यूचर फंड ही है SBI Small Care Fund Direct Grow, HDFC Small Care Fund Direct Grow, SBI Flexi Care Fund Direct Grow, Kewaant Small Care Fund Direct Grow, Kendra Ruko Small Care, Nippan India Small Care, PGM India Small Care, Nippan India Tech Saver Fund, Axis Small Care Fund इस परकार मेरे पोटफोलियो में टोटल नो फंड है मैं अपने पोटफोलियो में थोड़ा बहुत चेंज करता रहता हूँ, मेक्सिमम अमांट मैं SIP के द्वारा ही इन्वेस्ट करता हूँ अभी मैं Grow Application के द्वारा अपना पैसा SIP के द्वारा इन्वेस्ट कर रहा हूँ Grow Application में पोटफोलियो अनलेसिस करके एक टेप दिखाई दे रही है उस पे आपको क्लिक करना है क्लिक करने के पाद आपको अपने पोटफोलियो का ग्राफ दिखाई देगा जैसे आप थोड़ा सा नीचे स्क्रोल करोगे स्क्रोल करने पे आपको दिखाई दे रहा है Equity Assets Allocation इसके अंदर तीन इंटरफेस आपको दिखाई दे रहा है Sector's, Market Care और Companies Sector के अंदर आपका पैसा कौनगोन से सेक्टर में कितना परशेंट इन्वेस्ट हो रहा है वो आपको दिखाई दे रहा होगा अभी जो आपको स्क्रीन पे अलोकेशन दिखाई दे रहा है ये पूरे पोर्ट हो लिए होगा है एक मिचल फंड का नहीं है Services के अंदर 16% के लगवर पैसा इन्वेस्ट हो रहा है Financial के अंदर 16% Capital Goods के अंदर 10% के आसपास इन्वेस्ट हो रहा है Market के टेप पे क्लिक करने पे Mid Cap, Small Cap और Large Cap आप स्क्रीन पे देख पा रहा होंगे Mid Cap में 50%, Small Cap में 31%, Large Cap में 18% ये जो आपको अलग-लग डिवाइड करके दिखाई दे रहा है मेरा जो पैसा है वो अलग-लग साइज की कंपनी में इन्वेस्ट हो रहा है Mid Cap का अर्थ है Medium साइज की जो कंपनी है उसमें मेरा पैसा 50% इन्वेस्ट हो रहा है Small साइज की कंपनी में मेरा 31% पैसा इन्वेस्ट हो रहा है लाज साइज की जो कमपनिया है उसमें 18% पैसा इन्वेस्ट हो रखा है अभी तक मेरे पोर्ट हो लियो में जितना भी पैसा इन्वेस्ट हो रखा है उसका ये अलोकेशन है अलग-अलग साइज की कमपनियों में आपने स्क्रीन पे देखा मिट केप का अर्थ है मिंडियम साइज की कमपनिया जिन कमपनियों का फंड साइज 5,000 करोड से 20,000 करोड के बीज रहता है उन कमपनियों को मिट केप कमपनिया बोला जाता है जिन कमपनियों का मार्केट केप 5,000 करोड से नीचे है उन कमपनियों को स्मोल केप कंपनियां बोला जाता है लांज केप कंपनियां वो होती है जिसका मार्केट के 20,000 क्रोड से अधिक होता है तो मेरा जो इन्वेस्मेंट है मेक्सिमम मिट केप कंपनियों में हो रहा है स्मोल केप मीट केप कंपनियों में इन्वेस्ट करने से स्मॉल साइज की कमपनी में इन्वेस्ट होता है ऐसा नहीं है जब आपका पैसा इन्वेस्ट हो रहा है उस में हो सकता है जिन कमपनियों में आपका पैसा इन्वेस्ट हो रहा है वो कमपनियां स्मॉल साइज किये लेकिन दिले दिले जैसे ग्रोथ करेगी तो उनका मार्केट केप बढ़ेगा जैसे ही मार्केट केप कंपनी का बढ़ेगा वो कंपनी स्मॉल साइज से मिड केप साइज में करवर्ट हो जाती है और जो मीडियम साइज की कंपनी है वो मिड केप से लार्ज केप में चली जाती है और लार्ज केप कंपनी लार्ज केप ही रहेगी जैसे जब आपका पैसा इन्वेस्ट हो रहा है उसमें कमपनी की साइच स्मॉल गेप है लेकिन देरे देरे वो कमपनी अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करवा के ग्रोथ करती है कोई भी कमपनी अगर मार्केट में आती है तो वो चारती है अपनी ग्रोथ हो वो अपने अच्छे से क्षिर्ट से प्रोडक्ट करती है कस्टमर उनको Judy करते हैं जितने ज्यादा ब्राइक कि प्रोड़क्र यूज करेंगे तो उस कमपनी के प्रोड़क् immesso Olay ज्यादा सेल होने से उस कमपनी की ग्रोथ बढ़ेगी, ग्रोथ होने पर वो कंपनी स्मोल साइज की है, दीरे दीरे ग्रोथ होने के बाद वो मीडियम कंपनी बन जारती है, आगे जाके वो लोंग टरम में लार्ज साइज की कंपनी भी बन जारती है, तो आपको आज की वीडियो में समझ आया होगा मेरा पैसा मेकसिमम इन्वेस्मेंट मिटकेप कंपोनियों में हो रहा है तो मैं क्यों मिटकेप और फ्लिक्सी केप और लार्ज केप मिटर फंड में इन्वेस्ट करूँ जब मेरा पैसा ही मिटकेप कंपोनियों में इन्वेस्ट हो रहा है तो मेरी risk भी medium size की है और मेरे को जो return मिल रहा है वो भी अच्छा मिल रहा है long term के लिए invest करोगे तो आपकी risk जैसे लिए से आप invest करोगे तीरी दिले कम होती रहेगी आप investment को समझो जब आप समझ के invest करोगे तो आपका 2-3% return ओटोमेटी की बढ़ जाएगा आप बिना समझाए किसी भी mutual fund में invest करोगे तो आपको हो सकता है किसी में 10% return मिले किसी में पारचनी में हो रहा है किस साइज की company में हो रहा है वो company किस product का निर्माण कर रही है उस प्रोड़क्ट को आप यूज कर रहे हो या नहीं आप अगर यूज कर रहे हो तो आपको समझाएगा आपका पैसा जहां इंवेस्ट हो रहा है वो कंपनी अच्छा प्रोड़क्ट का निवान कर रही है इसके बाद तीसरी जो इंटरफेस है उसमें आप देख सकते हो कंपनी दिखा हो है उसको आप चेक कर सकते हो कोन सी कंपनी में आपका कितना परसेंट पैसा इंवेस्ट हो रहा है अलग-अलग साइस की कंपनी में आपका पैसा इंवेस्ट हो रहा है रिलाइंस इंडेस्ट्री, ब्लु स्टार, आईश आईश एश बेंग, कार्गो रंडम यूनिवर्सल, बीवार, इनॉक्स, इस पर घर यह जो डॉक के कंपनी है उसमें हमारा मेकसिमम पैसा इन्वेस्ट हो रहा है यह जो होल्डिंग है, यह दिरे दिरे चेंज होती रहती है, फिक्स नहीं है कि रिलाइंस में सबसे ज़्यादा इन्वेस्ट हो रहा है, तो आदि जाके भी रिलाइंस में ज़्यादा होगा यहाँ पे आप अपने टोटल पोर्टफोलियो की ओल्डिंग चेख कर सकते हो, कौन सी कंपनी में खितना परसेंट पैसा आपका इन्वेस्ट हो रहा है तो आप यहां पे चेक करते रहे हैं आपका पैसा का इन्वेस्ट हो रहा है इस कंपनी का कुण सा प्रोडेक्ट आप यूज कर रहे हो आपका कितना परसेंट पैसा इस कंपनी में इन्वेस्ट हो रहा है इस कंपनी की ग्रोथ क्या है थोड़ा बहुत भी आप अगर मिंट्सर के साथ शेर जरूर के लिए कंटिन्यू एसाइपी के द्वारा इन्वेस्ट करते दिये मस्त रहिए जैहीं जैवार